सदगुरु को प्रणाम, जय श्री श्याम। आज मैं आपको भगवान श्री कृष्ण के जो जो अभी तक मैं आपको कहानियाँ सुनाती आ रही थी, वो कहानियाँ अब समाप्त हो गई हैं और अब जो समय है वो है अब भक्ति का समय शुरू हो गया है। भक्ति का समय, ज्ञान का समय शुरू हो गया है। तो अब से आने वाले जितने भी एपिसोड्स अब बनेंगे उनके अंदर मैं आपको अब की अब जो एपिसोड्स हैं वो आप कहानी की तरह से उनको आ, सिर्फ समझने के लिए नहीं समझेंगे, आपको उनको उन उस ज्ञान को अपने अंदर उतारने की भी कोशिश करनी है। तो जिससे उस उस ज्ञान की वजह से ही हम सब में असली में बदलाव आता है। तो अब अब आने वाले एपिसोड्स को थोड़ा सा गंभीरता से हम सभी लेंगे। तो आज के एपिसोड के अंदर मैं आपको वेद स्तुति बता रही हूँ। वेद स्तुति क्या है ये बताऊंगी और साथ में विष्णु कोश के अंदर मैं आपको बताऊंगी कि ब्रह्मा जी की जो दिन रात होता है वो कितना होता है। तो मैं शुरू करती हूँ। भगवान सर्वशक्तिमान हैं और गुणों के निधान हैं। भगवान ने जीवों के लिए बुद्धि, इंद्रिय, मन और प्राणों की सृष्टि की है। इनके द्वारा वे स्वेच्छा से अर्थ, काम, धर्म और मोक्ष का अर्जन कर सकते हैं। श्री शुकदेव जी कहते हैं, एक समय की बात है, NaradJi विभिन्न लोकों का विचरण करते हुए भगवान नारायण का दर्शन करने के लिए बद्रिकाश्रम गए। वहाँ नारायण भगवान सिद्ध ऋषियों के बीच बैठे हुए थे। उस समय NaradJi ने उन्हें प्रणाम किया। भगवान नारायण ने NaradJi के आने का कारण जानकर ब्रह्म ज्ञान के लिए कहा, NaradJi, प्राचीन काल की बात है, एक बार जनलोक में रहने वाले ब्रह्मा जी के मानस पुत्र, मानस पुत्र ब्रह्मा जी के जो मानस पुत्र थे वो चार थे, उनके नाम थे सनक, सनन्दन, सनातन और सनत कुमार। तो ये चार जो ऋषि थे, ब्रह्मा जी के जो पुत्र थे, ऋषियों का उन्होंने सबने एक ऋषियों ऋषियों का ब्रह्मसत्र बुलाया था। ये चारों भाई शास्त्रीय ज्ञान, तपस्या और शील स्वभाव में समान हैं। फिर भी उन्होंने अपने में से सनन्दन को वक्ता बना दिया और शेष भाई सुनने की इच्छा से बैठ गए। सनन्दन जी ने कहा, जिस प्रकार प्रातः काल होने पर सोते हुए सम्राट को जगाने के लिए वंदीजन उनके पास आते हैं और सम्राट के पराक्रम तथा सुयश का गान करके उन्हें जगाते हैं, वैसे ही जब परमात्मा अपने बनाए हुए संपूर्ण जगत को अपने में लीन करके अपनी शक्तियों सहित सोए रहते हैं, तब प्रलय के अंत में Shrutiyan उन्हें अपने वचनों से जगाती हैं।
Shrutiyan कहती हैं, अजित परमेश्वर आप ही सर्वश्रेष्ठ हैं, आप पर कोई विजय नहीं प्राप्त कर सकता। मतलब जिस जिस प्रकार से इन्होंने बहुत अच्छे से एक कंपैरिजन दिया है यहाँ पर कि जिस प्रकार एक सम्राट सोता है और उसके बंदीजन जब आते हैं तो उसको जगाने जगाते समय उसकी स्तुति करते हैं और उसकी प्रशंसा करते हैं, तो उसी प्रकार जब भगवान आ, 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 सो रहे होते हैं, भगवान अपने संपूर्ण जगत को अपने अंदर समेट कर जब आ, सो जाते हैं, उस समय जो Shrutiyan हैं, अब भगवान को जगाने की जब बारी आती है तो Shrutiyan भी उसी प्रकार भगवान का गुणगान करती हैं, तब भगवान जगते हैं। तो Shrutiyan क्या कहती हैं, आप बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि जो Shrutiyan कह रही हैं असली में वो भगवान की प्रशंसा है, तो आप ये ध्यान से सुनिएगा। तो वो कहती हैं, अजित परमेश्वर आप ही सर्वश्रेष्ठ हैं, आप पर कोई विजय प्राप्त नहीं कर सकता। आपकी जय हो जय हो। आप स्वभाव से ही समस्त ऐश्वर्यों से परिपूर्ण हैं। जगत में जितनी भी साधना, ज्ञान, क्रिया आदि शक्तियां हैं, उन सबको जगाने वाले आप ही हैं। भगवान, लोग सत्व, रज, तम इन गुणों की माया से बने हुए अच्छे बुरे भावों या अच्छे बुरे क्रियाओं में उलझ जाया करते हैं, परंतु आप तो उन सबके स्वामी, उनको नचाने वाले हैं। प्राणधारियों की सफलता इसी में है कि वे आपका भजन सेवन करें। यदि वे ऐसा नहीं करते तो उनका जीवन व्यर्थ है। भगवान, परमात्मा तत्व का ज्ञान प्राप्त करना अत्यंत कठिन है। उसी का ज्ञान कराने के लिए आप विविध प्रकार के अवतार ग्रहण करते हैं और उनके द्वारा ऐसी लीला करते हैं जो अमृत से भी ज़्यादा मधुर होती है। जो लोग इस उसका सेवन करते हैं वे परमानंद में मग्न हो जाते हैं, फिर भी कुछ तो आ, कुछ तो फिर मोक्ष की इच्छा भी नहीं रखते। प्रभु, आप जीव के सच्चे हितैषी, प्रियतम और आत्मा ही हैं और सदा जीव को अपनाने के लिए तैयार रहते हैं। फिर भी जीव आपकी उपासना नहीं करते, बल्कि इस विनाशी शरीर तथा उसके संबंधियों में ही रम जाते हैं और इस प्रकार अपनी आत्मा का हनन करते हैं और फिर उनको पशु पक्षी आदि के न जाने कितने बुरे बुरे शरीर करने पड़ते हैं और इस प्रकार अत्यंत भयावह जन्म मृत्यु रूप संसार में भटकना पड़ता है। प्रभु, बड़े बड़े योगी अपने प्राण, मन और इंद्रियों को वश में करके योग, योगाभ्यास के द्वारा हृदय में आपकी उपासना करते हैं, परंतु आश्चर्य की बात यह है कि उन्हें जिस पद की प्राप्ति होती है उसी की प्राप्ति उन शत्रुओं को भी हो जाती है जो आपसे बैर रखते हैं, क्योंकि स्मरण तो वो भी कर ही रहे हैं। भगवान, आप अनादि और अनंत हैं। जिस समय आप सबको समेटकर सो जाते हैं उस समय ना तो आकाश जैसा स्थूल जगत रहता है और ना ही महतत्व जैसा सूक्ष्म जगत। यहाँ तक कि शास्त्र भी आप में समा जाते हैं। ऐसी अवस्था में आपको जानने की चेष्टा न करके आपका भजन करना ही सर्वोत्तम मार्ग है। प्रभु, आप परम दयालु हैं, न तो कोई आपका अपना है न पराया। प्रभु, आप नित्य एक रस हैं। सभी जीव आपकी माया से भ्रम में भटक रहे हैं, परंतु बुद्धिमान पुरुष इस भ्रम को समझ लेते हैं और संपूर्ण भक्ति भाव से आपकी शरण ग्रहण करते हैं। जो आपकी शरण में आता है उसे भला जन्म मृत्यु का भय कैसे हो सकता है? भगवान, आप अखंड आनंद स्वरूप और शरणागतों की आत्मा हैं। जो इस सत्य सिद्धांत को नहीं जानते उन्हें संसार में भला कौन सी चीज़ है जो सुख दे सकती है? क्योंकि संसार की सभी वस्तुएं स्वभाव से ही विनाशी हैं। प्रभु, जैसे सांप अपनी केंचुल से कोई संबंध नहीं रखता, उसे छोड़ देता है, वैसे ही आप माया अविद्या से कोई संबंध नहीं रखते, उसे सर सदा सर्वदा छोड़ देते हैं। भगवान, यदि मनुष्य योगी होकर भी विषय वासनाओं को उखाड़ नहीं फेंकता तो उसके लिए आप हृदय में रहने पर भी वैसे ही दुर्लभ हैं जैसे कोई अपने गले में मणि पहने हुए हुए हो, परंतु उसकी याद न रखने पर उसे इधर उधर ढूंढ रहा हो। भगवान, स्वर्ग आदि के अधिपति इंद्र ब्रह्मा भी आपका पार ना पा सके। प्रभु, जैसे आकाश में हवा से धूल के नन्हे नन्हे कण उड़ते रहते हैं, वैसे ही आप में दस गुने सात आवरणों से सही के सहित असंख्य ब्रह्मांड एक साथ ही घूमते रहते हैं। तब भला आपकी सीमा कैसे मिल सकती है? भगवान नारायण ने कहा, देवऋषि NaradJi, इस प्रकार सनकादि ऋषियों ने आत्मा और ब्रह्मा की एकता बतलाने वाले उपदेश सुनकर आत्मस्वरूप को जाना। NaradJi, सनकादि ऋषि सृष्टि के आरंभ में उत्पन्न हुए थे, अतएव वे सबके पूर्वज हैं। उन आकाशगामी महात्माओं ने इस प्रकार समस्त वेद पुराण और उपनिषदों का रस निचोड़ लिया है। यह सबका सार है।
यह विद्या मनुष्यों की समस्त वासनाओं को भस्म कर देने वाली है। परीक्षित, इस प्रकार नारद आदि ऋषि भगवान नारायण द्वारा दिया गया ब्रह्म ज्ञान धारण कर वेद व्यास जी के आश्रम गए। इसके बाद NaradJi ने जो कुछ भगवान नारायण के मुख से सुना था वह सब कुछ व्यास जी को सुना दिया। व्यास जी कौन थे? शुकदेव जी के जो, जो श्री शुकदेव जी के पिता थे व्यास जी। भगवान ही इस विश्व विश्व का संकल्प करते हैं तथा उसके आदि, मध्य और अंत में स्थित रहते हैं। वे ही वास्तव में अभय स्थान हैं। उनका चिंतन हमेशा करते रहना चाहिए। तो इस प्रकार आज मैंने आपको वेद स्तुति बताई है। आप, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वेद स्तुति को बहुत ध्यान से, एकांत में आराम से बैठकर सुनिएगा, क्योंकि ये वेद स्तुति हमारे जीवन को बदल सकती है। और अब समय है विष्णु कोश का। आज मैं आपको ब्रह्मा जी के बारे में थोड़ा सा बताना चाह रही हूँ। जिस प्रकार मनुष्य के एक दिन के अंदर 24 घंटे होते हैं, उसी प्रकार ब्रह्मा जी का एक दिन के अंदर 14 मनवंतर होते हैं। 14 मनवंतर का मतलब 14 मनवंतरों के अंदर 1000 बार चतुर्युग आता है। तो मतलब 1000 बार जब बार जब चतुर्युग बीतता है तो ब्रह्मा जी का एक दिन पूरा होता है और उसको एक कल्प भी कहते हैं। और इतनी ही बड़ी ब्रह्मा जी की रात्रि भी होती है। और साथ में एक चीज़ और, जो ब्रह्मा जी की जो आयु है, ब्रह्मा जी की इस प्रकार से एक दिन करके ऐसे करके ब्रह्मा जी की जो आयु है वो 100 वर्ष बताई गई है। और ब्रह्मा जी के एक वर्ष के अंदर, एक वर्ष जब ब्रह्मा जी का एक वर्ष बीतता है उसके अंदर 360 दिन होते हैं। तो आज मैंने आपको ये ब्रह्मा जी के बारे में थोड़ा सा बताने की कोशिश करी है, जबकि इसके ऊपर मैंने बहुत डिटेल के अंदर एक अच्छी सी वीडियो बनाई है। तो मैं चाहती हूँ कि आप उस वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर सुनिएगा। आज विष्णु कोश में इतना ही, और नेक्स्ट एपिसोड में दोबारा आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए हरे कृष्णा।